हेलो, आज की कहानी है विजयनगर के मंत्री Tenaliraman की। विजयनगर में एक बहुत अच्छे राजा थे कृष्णदेव राय, और उनके राज्य में बहुत से समझदार और बुद्धिमान मंत्री थे। लेकिन इन सारे मंत्रियों में सबसे बुद्धिमान थे Tenaliraman. एक बार सारे मंत्री राज्यसभा में बैठे हुए महाराज के कुछ कहने की वेट कर रहे थे। महाराज के मन में कुछ चल रहा था और वे सारे मंत्रियों से कुछ पूछना चाह रहे थे। धीरे से सोचकर महाराज बोले, मैंने बचपन से सुना है कि कोई जगह है जो कि दुनिया में इतनी सुंदर है कि उसे swarg कहते हैं। मैं उस जगह पर जाना चाहता हूं। क्या कोई आप सब में से मुझे उस जगह पर पहुंचा सकता है? सारे मंत्री इधर-उधर देखने लगे। swarg कैसे जाया जाए, swarg में कैसे पहुंचाएं महाराज को? महाराज कहने लगे, Tenaliraman, क्या तुम कुछ कर सकते हो? Tenaliraman कहने लगा, हाँ हाँ, ये काम तो मैं बिल्कुल आराम से कर सकता हूं, लेकिन इस काम को करने के लिए मुझे दस हजार स्वर्ण मुद्राएं और दो महीने का टाइम चाहिए। महाराज कहने लगे, ठीक है। दस हजार स्वर्ण, दस हजार स्वर्ण मुद्राएं Tenaliraman को दी और कहने लगे, तुम्हें मैं दो महीने का टाइम दे रहा हूं। अगर इस दो महीने के बाद तुमने मुझे swarg नहीं दिखाया तो मैं तुम्हार, तुम्हें मरवा दूंगा। Tenaliraman कहने लगे, मुझे मंजूर है। अब Tenaliraman चले गए। दो महीने के बाद महाराज कृष्णदेव राय अपने सभा में बैठकर और Tenaliraman का वेट कर रहे थे और Tenali गायब थे। सारे मंत्री कहने लगे, महाराज वो तो आने ही नहीं वाला, देख लीजिएगा वो पहुंचेगा ही नहीं। इतने में Tenaliraman अपनी टिग डिग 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 चाल से चलते हुए वहां आ गए। कहने लगे, महाराज मैं आ गया हूं। महाराज कहने लगे, क्या तुम मुझे वो जगह दिखाने के लिए तैयार हो? Tenaliraman ने कहा, हाँ महाराज, चलिए मेरे साथ। और महाराज और महाराज के कुछ मंत्रियों को साथ में लेकर Tenali निकल पड़ा। चलते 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 एक बहुत सुंदर जगह पे वे लोग पहुंच गए। Tenaliraman कहने लगा, महाराज हमें आज यहीं पर पड़ाव डाल देना चाहिए, आराम कर कर फिर हम आगे swarg की तरफ चलेंगे।
फटाफट सैनिकों ने वहाँ पर तंबू लगाए और सारे मंत्रियों और महाराज के रहने की व्यवस्था कर दी। वहाँ पर दृश्य इतना सुंदर था कि महाराज का मन मुग्ध हो गया। चारों तरफ़ सुंदर पेड़, उन पे चहचहाते छोटे बड़े पक्षी, सुंदर रंगील रंग रंग के फूल और प्यारी ठंडी हवा। पास में एक सुंदर सा झरना बह रहा था, उसमें मछलियाँ और बतख। इतना सुंदर नज़ारा देखकर महाराज का मन गदगद हो गया। कहने लगे, मैंने इतनी सुंदर जगह कभी नहीं देखी। Tenaliraman को अगर ये जगह पता थी तो उसने पहले मुझे क्यों नहीं बताया? और Tenaliraman है कहाँ? कल से मुझे दिखाई ही नहीं दे रहा। फिर से उनके मंत्री कहने लगे, महाराज अब वो नहीं आने वाला, वो तो कहीं गया, कल से हमने भी उसे नहीं देखा। इतनी देर में देखा कि Tenaliraman वहाँ से फिर से अपनी डुग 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 चाल से चले आ रहे हैं। बड़े मोटे से जो थे। Tenaliraman पहुँचे तो महाराज पूछने लगे, Tenaliraman मुझे swarg कब ले जा रहे हो? Tenaliraman कहने लगे, आपको ये जगह कैसी लगी? इतने सुंदर प्रकृति के पेड़, इतने चहचहाते पक्षी, सुंदर रंग बिरंगे फूल, प्यारा सा कल कल बहता झरना और ठंडी ठंडी ताजी हवा। इसके सिवा swarg कहाँ होगा महाराज? अगर हम हमारे पास में धरती पर ही ये swarg है तो हम दूसरे swarg जाने की इच्छा क्यों करें? महाराज कहने लगे, हाँ ये बात तो तुम्हारी बिल्कुल सही है Tenaliraman, लेकिन मुझे ये बताओ कि तुमने उन दस हजार स्वर्ण मुद्राओं का क्या किया? Tenaliraman कहने लगे, महाराज खाली हम ही इस सुंदर जगह के हकदार नहीं हैं। मैं चाहता हूँ कि सारा विजयनगर ऐसा सुंदर swarg रोज महसूस करे। इसलिए उन दस हजार स्वर्ण मुद्राओं में से मैंने सारे विजयनगर में खूब सारे सुंदर सुंदर पेड़ और पौधे लगवा दिए हैं। अगर सारा सुंदर हो जाएगा तो हमारी प्रजा आराम से swarg में रहेगी। क्या आप ये नहीं चाहते महाराज? महाराज कहने लगे, तुम्हारा कोई जवाब नहीं Tenaliraman, तुम्हारा कोई जवाब नहीं। कैसी लगी ये कहानी आपको? अगर ये कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइएगा। Bye bye.